रोमियों के नाम पौलुस प्रेरित की पत्री अध्याए एक पत्री अध्यादा की आत्मा के भाव से मरे हूं में से जी उठने के कारण सामर्थ के साथ परमेश्वर का पुत्र ठहरा है, जिसके द्वारा हमें अनुग्रह और प्रेरिताई मिली कि उसके नाम के कारण सब जातियों के लोग विश्वास करके उसकी माने, जिन में से तुम भी यिश्व मसी के होने के लिए बुलाए गए हो, उन सब के नाम जो रोम में परमेश्वर के प्यारे हैं और पवित्र होने के लिए बुलाए गए हैं, हमारे पिता परमेश्वर और प्रभु यिश्व मसी की ओर से तुम्हें अनुग्रह और शान्ती मिलती रहे। पहले मैं तुम सब के लिए ईश्य मसी के द्वारा अपने पर्मेशर का धन्यवात करता हूँ, कि तुम्हारे विश्वास की चर्चा सारे जगत में हो रही है। मेरी आत्रा पर्मेशर की इच्छा से सुफल हो, क्योंकि मैं तुम से मिलने की लालसा करता हूँ, कि मैं तुम्हे कोई आत्मिक बर्दान दूँ जिससे तुम स्थिर हो जाओ। अर्थात यह है, कि मैं तुम्हारे बीच में होकर तुम्हारे साथ उस विश्वास के द्वारा जो मुझ में और तुम में है, शांती पाऊं। और हे भाईयो, मैं नहीं चाहता कि तुम इस से अंजान रहो, कि मैंने बार बार तुम्हारे पास आना चाहा, कि जैसा मुझे और अन जातियों में फल मिला, वैसा ही तुम में भी मिले, परंतु अब तक रुका रहा। को भर्सक तैयार हूँ, क्योंकि मैं सुसमचार से नहीं लजाता, इसलिए कि वैं हर एक विश्वास करने वाले के लिए, पहले तो यहूदी, फिर युनानी के लिए, ओधार के निमित परमेश्वर की सामर्थ है, क्योंकि उसमें परमेश्वर की धर्मिक्ता विश्वास से और विश्वास के लिए प्रगट होती है, जैसा लिखा है कि विश्वास से धर्मी जन जीवित रहेगा। और परमेश्वरत्व जगत की स्रस्टी के समय से उसके कामों के द्वारा देखने में आते हैं, यहां तक कि वे निरुत्तर हैं, इस कारण की परमेश्वर को जानने पर भी उन्होंने परमेश्वर की योग बढ़ाई और धन्यवाद न किया, परंतु व्यर्थ विचार करने लगे, यहां तक कि उनका निर्बुध्धि मन अंधेरा हो गया, वे अपने आपको बुध्धि मान जताकर मूर्ख बन गए, और अबिनाश्वर की महिमा को नाश्मान मनुष्य और पक्षियों और चौपायों और रेंगने वाले जन्तुओं की मूरत की समानता में बदल ड करें, क्योंकि उन्होंने परमेश्वर की सच्चाई को बदल कर जूट बना डाला, और स्रश्टी की उपासना और सेवा की, न की उस रजनहार की जो सधा धन्य है, आमीन। इसमें कामातुर होकर जलने लगे, और पुर्ष्यों ने पुर्ष्यों के साथ निरलज्य काम करके अपने भ्रम का ठीक फल पाया, और जब उन्होंने परमेश्वर को पहिचानना न चाहा, इसलिए परमेश्वर ने भी उन्हें उनके निकम्मे मन पर छोड़ दिया, कि वे इर्षा से भरपूर हो गए, और चुगल खोर, बदनाम करने वाले, परमेश्वर के देखने में घ्रनित, औरों का अनादा करने वाले, अभिमानी, दींग मार, बुरी-बुरी बातों के बनाने वाले, माता-पिता की आग्या न मानने वाले, निर्बुध्धी, विश्वा गाती, माया रहित और निर्दय हो गए, वे तो परमेश्वर की यह विधी जानते हैं, कि ऐसे ऐसे काम करने वाले, मृत्यु के दंड के योग्य हैं, तो भी न केवल आप ही ऐसे काम करते हैं, वरन करने वालों से प्रसन्य भी होते हैं.